नमस्कार, मैं अभिनव सोनू आप सभी का Aroma Classes पे स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आया हूं जिसका नाम है सांता आना पवन। सांता आना पवन, जिसको हम लोग Dust Devil के नाम से भी जानते हैं, यह एक स्थानीय पवन है जो दक्षिण कैलिफोर्निया के क्षेत्रों में बहती है। इसका नाम सांता आना इसलिए पड़ा क्योंकि यह सांता आना घाटी से क्या होती है, गुजरती है, उसी क्षेत्र में बहती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, सांता आना पवन कहते हैं। यह एक गर्म और शुष्क पवन है। यह इतना ज्यादा शुष्क पवन है कि जिस भी क्षेत्र से यह पवन गुजरती है उस क्षेत्र के नमी को अवशोषित करते चलती है, उस क्षेत्र के मृदा के नमी को अवशोषित कर लेती है, जिसके कारण मिट्टी का जो उर्वरा शक्ति है, फर्टिलिटी है, यह कम हो जाता है। और इतना ज्यादा गर्म और शुष्क है कि कभी-कभी यह फॉरेस्ट फायर, वन में आग लगने का भी कारण बन जाती है। इसलिए इसको हम लोग प्राकृतिक आपदा के नाम से जानते हैं, क्योंकि उर्वरा शक्ति, फर्टिलिटी तो समाप्त कर ही दी, जंगल में भी आग क्या करती है, लगा देती है। जब इस पवन में धूलकण मिल जाता है, डस्ट पार्टिकल्स मिल जाता है, तो इसको हम लोग Dust Devil के नाम से जानते हैं। तो आइए हम इसके बारे में लिख भी दिए हैं। तो सांता आना पवन देखिए क्या है, यह दक्षिण कैलिफोर्निया में बहने वाली स्थानीय क्या है, पवन है। यानी कि इसका जो क्षेत्र है वह क्या है, दक्षिण कैलिफोर्निया है। और यह सांता आना घाटी में क्या होती है, बहती है। चूंकि यह सांता आना घाटी में बहती है इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, सांता आना पवन के नाम से जानते हैं। चूंकि घाटी जो है वह दो पहाड़ी, दो पर्वतों के मध्य अवस्थित होता है, तो दो पर्वतों के मध्य से चूंकि यह बहती है तो चैनल के रूप में यह क्या होती है, बहती है। तो यह चैनल के रूप में क्या होती है, बहती है। यह गर्म और क्या है, शुष्क पवन है। बताए भी थे कि इसका विशेषता क्या है कि यह बहुत ही ज्यादा गर्म है और शुष्क पवन है। गर्म और शुष्क होने के कारण यह क्या करती है, तो मृदा की नमी को ही यह क्या कर देती है, समाप्त कर देती है। वनस्पति सबको यह क्या करती है, सुखा देती है। ठीक है, इसके कारण वन में आग लग जाती है। बताए थे यह फॉरेस्ट फायर का भी क्या बनता है, कारण बनता है। यह प्राकृतिक आपदा का कारण है क्योंकि इसके बहने से मिट्टी का नमी चला जाता है, वनस्पति सब नष्ट होने लगते हैं, कभी-कभी जंगल में आग लग जाता है, इसलिए इसको नेचुरल डिसास्टर भी कहा जाता है। हम बताएं कि इसमें जब धूलकण मिल जाता है, डस्ट पार्टिकल मिल जाता है, तो इसको डस्ट डेविल्स के नाम से भी जानते हैं। तो यदि प्रश्न दे दे कि किस स्थानीय पवन को Dust Devil के नाम से जानते हैं, तो आप बोलिएगा सांता आना पवन। यदि यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करेंगे और ज्यादा से ज्यादा जरूर शेयर करेंगे और कमेंट में बतलाएंगे कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। बहुत।